नमस्कार, indiafirst के पॉलिटिक्स फर्स्ट कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता राहुल कोठारी जी। आइए जानते हैं उनसे, कई मुद्दों पर हम बात करते हैं। अल्पेश, जिग्नेश, हार्दिक पटेल, ये तमाम लोग की भी आमद अब मध्य प्रदेश में हो रही है। जिस तरह से उन्होंने गुजरात में अपना से तमाशा किया या जो भी कुछ भी जिस किस्म से उन्होंने अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए, अपनी पैठ बनाने के लिए गुजरात पहुंचे, अब मध्य प्रदेश आ रहे हैं, क्या सोचते हैं?
गुजरात में राहुल गांधी जी का प्रयास था कि कैसे भी करके युवाओं को विभाजित किया जाए, क्योंकि युवा जिस तरीके से आदरणीय narendra modi जी से संतुष्ट होकर काम कर रहे थे, लगातार उनके साथ जुटे हुए थे, तो congress को इस बात को समझ में आ गया था कि अगर गुजरात में उनको वापस घुसना है, एंट्री करनी है, तो कहीं ना कहीं जातिगत आधार पर बांटना पड़ेगा, डिवीजन करना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने जिस तरीके से इस तरह के लोगों को आगे बढ़ाया, इनका साथ लिया, जिसके माध्यम से इन लोग अपने आप में हाईलाइट हो पाए। तो कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी की हमेशा कोशिश रहती है कि हम लोग कम से कम ऐसे लोगों का कभी साथ ना लें, और अगर ऐसे लोग परिस्थितिवश कहीं घुसने की कोशिश भी करेंगे तो हमारी जो विचारधारा है वो ऐसे लोगों को दबा भी सकती है। और साथ में एक बात बहुत स्पष्ट हो जाती है कि देश का युवा जो है वो विभाजन नहीं चाहता, वो किसी तरह का झगड़ा फसाद नहीं चाहता। अगर आज जातिगत आधार पे किसी मामले में दलित के नाम पर, पाटीदार के नाम पर ये लोग युवाओं को भ्रमित करके एक आध बार वोट पा भी लेंगे तो ये बहुत लंबे समय तक अपने मंसूबे में सफल नहीं हो पाएंगे। और जहाँ तक मध्य प्रदेश की बात है तो मध्य प्रदेश के परिदृश्य में एक बात बहुत स्पष्ट है कि पहले भी ये भोपाल आकर गए हैं। भोपाल में आए थे तो इनको देखने वाली सबसे ज़्यादा अगर कोई थी भीड़ तो वो खाली कुर्सियों की थी। इसी तरीके से ये सागर जाएंगे, मध्य प्रदेश में किसी भी हिस्से में जाएंगे तो इनको नकारात्मक स्वभाव वहाँ झेलना पड़ेगा, क्योंकि मध्य प्रदेश का स्वभाव जो बहुत अलग तरह का है। और विशेषकर बुंदेलखंड के अगर किसी हिस्से में जाएंगे तो बुंदेलखंड में जो मध्य प्रदेश के लिए अपनत्व का भाव है, वहाँ के जो युवा के अंदर मध्य प्रदेश का भाव है, वो इनको कभी स्वीकार नहीं करेगा।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी में युवा, युवाओं को आगे आने के उतने मौके नहीं मिल रहे, और जो आ भी रहे हैं तो वो किसी मंत्री के पुत्र हैं या किसी नेता के सगे संबंधी हैं। एक जो युवा कार्यकर्ताओं की जो बड़ी फौज भारतीय जनता पार्टी के पास है, उनमें से नेतृत्व निकल के बाहर क्यों नहीं आ रहा?
देखिए, पहली बात तो मैं इस बात को स्वीकार नहीं करूंगा कि नेतृत्व निकल के नहीं आ रहा। अगर हम भारतीय जनता पार्टी का इतिहास देखें तो पिछले कुछ वर्षों में चाहे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी रहे, चाहे उमा भारती जी रहे, चाहे महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस जी रहे हों, चाहे यूपी में योगी आदित्यनाथ हैं, चाहे आज त्रिपुरा के अंदर जिस तरीके से विप्लव आए हैं, तो मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो लगातार नए चेहरों को मौका देती आई है। और जहां तक किसी के पुत्र होने का सवाल है तो पुत्र होना कोई गलत बात नहीं है।
अब जो चुनाव में भाजपा उतरेगी तो विकास की बातें तो पिछले कई चुनाव से होती आ रही है और उस पर चुनाव जीता भी, सरकार भी बनाई भारतीय जनता पार्टी ने।
इस बार क्या चुनौती है भारतीय जनता पार्टी के सामने, और जो विकास की बात उन्होंने वो करते हैं, अब कौन से विकास की बात करेंगे, अब क्या मध्य प्रदेश का विकास होगा?
जिस तरीके से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी जमीन पर जाकर काम करते हैं, आप देखते हैं कि अगर खेत में ओला गिरता है तो ओले की बर्फ पिघलती नहीं है, उसके पहले मुख्यमंत्री जी खेत में खड़े हो जाते हैं, हमारा प्रशासन खेत में खड़ा हो जाता है। तो ये बात किसान कैसे भूलेंगे कि उनकी इतनी हित चिंता करने वाले, आज भावांतर स्कीम को लोग ने बहुत उसके बारे में भ्रम फैलाया, लेकिन भावांतर के माध्यम से जिस तरीके से बाकी राज्यों से हमने तुलना करी, उसकी प्राइसिंग करी, कंपैरिजन करा, डिफरेंस निकाला, तो कहीं ना कहीं किसान इस बात को अब समझ चुके हैं।
इस बार चुनाव में सिर्फ किसान ही नहीं, वोटर तो सभी वर्ग के लोग होते हैं, तमाम युवा भी होते हैं उसमें, स्टूडेंट्स भी होते हैं, कामकाजी महिलाएं भी होती हैं, कर्मचारी भी होते हैं। तो ये मैं कहना हूँ कि सब सबको प्रभावित कर सके ऐसा कौन सा मुद्दा या क्या एक नारा होगा इस दफा चुनाव में टेंटेटिव कि भारतीय जनता पार्टी बोले कि भाई हम ये करेंगे और आप हमें वोट दीजिए।
आज मध्य प्रदेश की जो भी योजनाएं हैं, चाहे तीर्थ दर्शन की मैं बात करूं या बेटी बचाओ की, इसको लेके पूरे देश में जिस तरीके से कॉपी की जाती हैं, congress के जो राज्य हैं, बाकी पार्टियों के राज्य हैं, वो इन स्कीमों को जिस तरीके से हाईजैक करते हैं, उसमें मैं बहुत अधिकार के साथ कह सकता हूं कि मैं गर्व करता हूं कि मैं इस प्रदेश का निवासी हूं जहां शिवराज सिंह चौहान जैसा व्यक्ति मुख्यमंत्री है और जिस तरीके से यहाँ की सरकार काम कर रही है, निश्चित रूप से मैं आपसे फिर से दोहरा रहा हूं कि जनता ही कार्यकर्ता के रूप में काम करेगी और हमको फिर से चौथी बार विजय बनाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए राहुल जी आपका।
बहुत अच्छा।